एक प्रश्न करना चाहता हूँ, थोड़ा अलग प्रश्न है। कॉमनवेल्थ में भारत ने अच्छा परफॉर्म किया, मैंने देखा कि मतलब 114 मेडल रहे जिसमें लगभग 50 के आसपास गोल्ड मेडल भी रहे। लेकिन Olympics में भारत का प्रदर्शन खास नहीं रहा, केवल सात ही मेडल रहे और गोल्ड नहीं रहा, जिस एरिया में आप खासतौर से जिस स्पोर्ट्स में आप हैं। क्योंकि बड़े जो Wrestling प्लेयर्स हैं इस समय Russia के हैं, Iran के हैं, Japan के, उनके आगे हम हार जाते हैं, अच्छा नहीं कर पाते। तो आपको क्या लगता है कि कमी कहाँ नजर आती है, कहाँ भारत पीछे रह गया?
देखिए, ये कमी पहले थी, पर लेकिन अब जब से हमारे कुश्ती संघ के बृजभूषण शरण सिंह सर जी, तब से वो आए हैं, तब से हमारी कुश्ती पहले यहाँ थी, मतलब ये धरती हो गई, यहाँ थी, पर अब हमारी कुश्ती यहाँ है। अब बाहर के रेसलर ये सोचते हैं कि ये ऐसा क्या कर रहे हैं। अभी कैडेट में, सब जूनियर में, जूनियर में हमारे लड़कियों के भी और लड़कों के भी बे आठ गोल्ड मेडल आए हैं। नरेंद्र मोदी जी ने भी हमारे सर को ट्वीट करके बधाई दी है कि आप बहुत अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हो। उन्होंने मतलब जब वो वो ऐसे है कि वो हमसे मीटिंग करते हैं सीनियर पहलवानों से कि आपके साथ जो जो दिक्कतें आई थी वो आप हमें बताओ, जो बच्चों के साथ ना आए, तो हम भी उन्हें बताते हैं। और वो भी अंडर इलेवन, अंडर ट्वेल्व, फिफ्टीन, उन सब बच्चों को बाहर विदेश में भेजते थे। और बल्कि जब हमारे टाइम में सिर्फ अंडर ट्वेंटी होता था, जब हम सोलह साल के भी जीतते थे तब भी हमें हार का सामना करना पड़ता था, क्योंकि अपनी एज से ज़्यादा ही करते थे। तो वो अब सिस्टम में मुझे लग रहा है कि सुधार है, और जो सात मेडल आए हैं दो हज़ार चौबीस में, इसका डबल ही रिजल्ट होगा और गोल्ड भी कहीं दूर नहीं है, जैसे हमारी परफॉर्मेंस चल रही है।
बृजभूषण जी को मैं जानता हूँ, मेरी अच्छी मित्रता है।
जी जी,
2018 में उनके जन्मदिन 8 जनवरी को उन्होंने मुझे अपने गांव बुलाया था, वहाँ हज़ारों हज़ारों बच्चे थे उनको सेमिनार देने के लिए। तो काफ़ी कुश्ती के पहलवानों को बहुत मदद करते हैं, बहुत उत्साह बढ़ाते हैं।
बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा जी।
ये तो बृजभूषण जी ने आपका उत्साह बढ़ाया, आपको लाइफ में कोच भी चाहिए रहता है। मेरे ख्याल से खिलाड़ी के जीवन में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट अगर कोई होता है तो उसका कोच होता है, जो उसको हाथ पकड़ के आगे लेके चलता है। शुरू में आपके भाई देव, जो जिनको आपने हराया भी, लेकिन उन्होंने आपको ट्रेन भी किया, आपकी मदद भी करी। बाद में आपको एक फॉरेन कोच, मैंने सुना रशियन व्लादिमिर, वो आपको मिले थे। और बाद में फिर विक्रम कुमार सोनकर और प्रेमनाथ जी ने आपका काफ़ी सपोर्ट किया। तो कोच केवल टेक्निक नहीं सिखाता है, मोटिवेट भी करता है। तो आपको क्या लगता है कि कोच का क्या रोल है जीवन के अंदर?
कोच हमारे मैट पे भी होते हैं, और जो उस टाइम पे हम मैट पे ट्रेनिंग कर रहे हैं, पर लेकिन हम फ्री टाइम में भी हमें मोटिवेट होना है तो वो कैसे? तो जैसे कि मैं ये बात नहीं बना रही हूँ, पर मैं हकीकत बोल रही हूँ कि जब मैं अभी 2022 की बात है, Commonwealth Games में जा रहे थे हम एक अभी अगस्त को, एक तारीख को जा रहे थे, तब मैंने आपकी वीडियो देखी थी और मेरे पास एक पर्चा भी है, वो मैं जब दिखाऊंगी, जब जो मैंने उस पर लिखा है वो पूरा हो जाएगा। तो आपकी एक वीडियो है, आपने भाग भाग मिल्खा सर पे वीडियो बना रखी है कि वो डिस्ट्रैक्ट होने के लिए या फिर जो जो उन्हें करना है उन चीज़ों के लिए उन्होंने वो चीज़ लिखी थी, वाहिगुरु के पास छोड़ी थी। और तो इन चीज़ों पे भी मैंने फोकस किया और ये भी मेरे सर ने ही बताई थी। तो जब देव मुझे कराता था तो उसको सिर्फ टेक्निक का अनुभव था, जब मेरे पापा कराते थे उन्हें दुनियादारी का अनुभव था, क्योंकि इनसे भी लड़ना पड़ता है मैं, मैं, मैट के अंदर, मिट्टी के अंदर। और जब मेरे कोच विक्रम कुमार या व्लादिमीर कोच आए तो ये हमें मैट की और मिट्टी की ट्रेनिंग देते थे, पर लेकिन जो मेंटली जो देते हैं वो सर आपने दी है।
अरे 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 thank you so nice of you so nice of you.